हाज है हमारी class number seven और यह second last class होने वाले है of cyberlink power lab हाज ची class में हम दरने वाले हैं कि जिसके दिके से हम text को animate कर चुके हैं अब हमारे पास text टाक्न को के कुछ से बने बनाई होता है और उसमें सिर्फ हमें अपना text बूप करना होता है और हमारा काम होची का होता है उसमें क्या होता है कि सिर्फ एनिमेशन जो text एनिमेशन जो होती हो पदेशी बनी भी होती है मतलब है अपना नाम या चैनल का नाम यह सब चीजें एंटर करने होती हो और सब कुछ आड़ी हो जाता है सो लेट स्टार्ट और अब मैं जा रहा हूँ जाने के बारने आपको टेर्ट सारे टेक्स मन जाने और अभी तो मैं सिर्फ यह वाले टेक्स कर रहा हूँ क्यूंकि एंको समझना जाड़ा एजी है, सब कुछ सेम मैथड है को एतनी बड़ी साइश नी लगने वाज़ी मेथ मेंदी कियूंकि सब कुछ आपको बना बनाया मिलेगा सिर्फ आपको अपना चैनल का नाम या फिर जिस जो भी नाम पुट करना आपको भो करना पड़ेगा सिर्फ इस पर अपना कोई भी चीज या पिर अपना कोई भी अलफाज हो या पिर कोई भी सेंटेंस हो पुट करके अपना अपनी अनिमेशन स्टार्ट कर सकते हैं तो मैं इसकत यहां पर रेन्बू दे रहा हूँ और यह मेरे पास निचा आप ही लिया अब देखें आप तो यह आपको एक अच्छी सी अनिमेशन बना के दे रहा है तो यह अच्छा एक फीचर है इसमें तो मैं इसमें क्या करूंगा इसका टैक्स को तुना सा एडिट करूंगा और इसकी जगह पर मैं लिख दूंगा अपना नाम और अगर मैं दूसरा टैक्स लेना चाहरा हूं और इसकी तरह किसे मैं लेँ सकता हूं पर एक्जमबल यह कलर नियून जो यह लेवाले लेता हूं इसी तरह के साथ बाकी सारे टैक्स पी दे सकते तो यह मेरा जो नाम डंब खोंगा और यह भी एड अनिमेशन है जो कि बस यह अलब अलब करना लगी है तो अब आप लेखें कि यह किस तरीके से एक अच्छी सी अनिमेशन टेक्स अनिमेशन बन चुकी है तो आई होप कि आपको यह वीडियो समझ में आई हो यह टुटोरियल समझ में आया हो में आपको अनिमेशन के सब्सक्राइज angular के से करें लेट। पार इडियर की सक्टी यह क्या उपकाई पर वैज बनाओ कos इनलब गार अक्यूम में परियाद आपको पारडेक्टर नक्यूम हम यह वा मैं मैं पक्यूम्तु को पहतलआ है बहुत ज्यादा असमान है और इसमें आपको multi-layer support मिल जाता है और इसमें animate करने का option मिल जाता है जो कि कुछ application में अविलिबल नहीं है काइन मास्टर में अविलिबल है लेकिन काइन मास्टर इतना suitable नहीं है क्योंकि उसमें सिर्फ जो मसला है अगर आपकी device slow है तो वो export नहीं कराएगा कुछ ना कुछ अरण आजाएगा और उसमें unlimited layers तो support करती है लेकिन उन devices के लिए जो उसको bear कर सके लेकिन जो devices छोटी होती है जैसे के 1GB RAM या 2GB RAM वो थोड़ा सा मसला करती हुए है क्योंकि उसमें वो थोड़ा सा heavy हो जाता है और उसके effects और उसके filters बहुत जादा heavy है तो इसलिए कुछ हो जाता है तो इसलिए हम वो इसमें करने वाले power director is the best choice और यह editor choice भी है और प्लेंस्टोर पहर और तो बैस थैंक् जाता है